तो हमने स्टार्ट किया था क्लास टेंथ का केमिस्ट्री का फर्स्ट चैप्टर रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण, जिसमें हमने बहुत सारे टॉपिक क्लियर कर चुके हैं। मेरा जो लास्ट टॉपिक पढ़ाया था वो था आपका दहन और साथ में ऑक्सीकरण अवकरण अभिक्रिया के दैनिक जीवन में क्या प्रभाव है, इन सब चीज़ों के बारे में हमने डिस्कस कर लिया था, पढ़ लिया था। और आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक ज्वाला के बारे में। ज्वाला क्या होता है, ज्वाला उत्पन्न कैसे होता है, कितने टाइप्स के होते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में हम लोग आज के इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम आपको बता दें कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारे जो भी नए अपडेट्स हैं वो आपको मिलता रहे। हाँ, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा हो तो इसे ज़रूर लाइक और शेयर ज़रूर करें ताकि और भी आपके फ्रेंड्स लोग को फ़ायदे हो सके। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि ज्वाला क्या होता है। देखिए, ज्वाला को हम लोग इंग्लिश में फ्लेम कहते हैं। तो फ्लेम क्या है? जब हम किसी चीज़ को जलाते हैं, किसी ईंधन को जला रहे होते हैं, तो आप देखते हैं कि उसमें से ज्वाला निकलता है। खास करके जो गैसें होती हैं, ज्वलनशील गैसें, वो वायु में जब जलते हैं तो उससे क्या होता है, आपका ज्वाला उत्पन्न होता है। घर में देखे होंगे कि गैस से जब खाना बनता है तो जो ज्वलनशील गैस है, LPG, लिक्विड पेट्रोलियम गैस, वो क्या होता है, जब निकलता है और जलाते हैं तो उससे ज्वाला निकलता है, जिस पे हम लोग खाना बनाते हैं तो वहाँ ज्वाला उत्पन्न होता है। अब क्वेश्चन आता है हमारे पास कि क्या केवल गैस ही ज्वाला उत्पन्न करते हैं कि ठोस और द्रव ये भी ज्वाला उत्पन्न कर सकते हैं? तो देखिए, ठोस एवं द्रव भी ज्वाला उत्पन्न कर सकते हैं, लेकिन कंडीशन ये है कि ठोस एवं द्रव भी जल करके ज्वाला उत्पन्न कर सकते हैं यदि उन्हें गर्म करने पर वाष्प में परिवर्तित हो रहे हों। यदि हम ठोस और द्रव को गर्म करें, यानी कि ठोस ईंधन है या द्रव ईंधन है, उनको अगर हम गर्म करते हैं और वाष्प में परिवर्तित हो जा रहे हैं तभी वो जलेंगे तो उसमें से क्या होगा, ज्वाला उत्पन्न होगा, अन्यथा नहीं होगा। कोयला को जलाते हैं तो क्या होता है, उससे ज्वाला तो उत्पन्न नहीं होता है, क्योंकि उसको जब हम गर्म करेंगे तो वाष्प में परिवर्तित नहीं होगा, इसकी वजह से। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जो ज्वाला उत्पन्न होगा उसका प्रकृति कैसा होगा। तो उसका जो प्रकृति होगा वो ऑक्सीजन की मात्रा पर निर्भर करेगा। ऑक्सीजन जितना अधिक मात्रा में मिलेगा, फ्लेम का कलर और उसका प्रकृति अलग-अलग होगा, कम मिलेगा तो उसका प्रकृति अलग होगा। चलिए एक दो उदाहरण ले लेते हैं कि क्या ठोस और द्रव जो है वाकई इस तरीके के हैं। तो देखिए, आप उदाहरण में ले लीजिए, मोम की बात कर लेते हैं।
मोम एक ईंधन है जो किसके बना होता है? हाइड्रोकार्बन। ये होता है हाइड्रोकार्बन। हाइड्रोकार्बन का अर्थ होता है कि हाइड्रोजन और कार्बन। तो मोम जो है हाइड्रोजन और कार्बन से मिलकर के बना होता है, ठीक है। तो ये एक ठोस ईंधन होता है जिसको जलाते हैं तो ज्वाला उत्पन्न होता है, ठीक है। मोम को अगर हम गर्म करें तो क्या होगा? मोम वाष्प में परिवर्तित होता है। इसी कारण से जब वो जलता है तो क्या होता है? उससे फ्लेम बनता है, ज्वाला निकलता है, ठीक है। किरोसिन तेल के बारे में आपने सुना होगा, किरोसिन तेल को भी जलाते हैं तो क्या होता है? उससे फ्लेम उत्पन्न होता है, ज्वाला उत्पन्न होता है। स्टोव में देखते हैं क्या किया जाता है। जो स्टोव होता है उसमें किरोसिन तेल का ही यूज़ किया जाता है। लालटेन है उसमें भी किरोसिन तेल यूज़ किया जाता है, क्योंकि ये जलने पर ज्वाला उत्पन्न करते हैं और इनको जब आप गर्म करते हैं तो देखिएगा ये वाष्प में परिवर्तित होते ही हैं। इसी कारण से ये ज्वाला उत्पन्न करते हैं। चलिए अब समझते हैं कि कितने टाइप्स के ज्वाला हो सकते हैं इनके बारे में। चलिए अब हम लोग समझते हैं कि ज्वाला कितने प्रकार के हो सकते हैं। तो देखिए जो ज्वाला है वो दो प्रकार के हो सकते हैं, दो प्रकार के हो सकते हैं। एक को कहेंगे प्रकाशहीन ज्वाला और जो दूसरा है वो है प्रकाशमान ज्वाला। प्रकाशहीन ज्वाला नाम से ही पता चल रहा है कि इसमें प्रकाश क्या होगा, नहीं होगा। प्रकाशहीन यानी कि वो जो ज्वाला होगा उसे प्रकाश उत्सर्जित नहीं होगा। प्रकाश उत्सर्जित होगा लेकिन उसकी मात्रा क्या होगा, बहुत कम होगा। जैसे घर में देखे हैं गैस जला रहे होते हैं तो जो गैस से जो फ्लेम निकलता है उससे क्या प्रकाश अधिक आता है कि कम आता है? तो बहुत कम प्रकाश होता है। उसका रंग कैसा होता है? नीला कलर का। ध्यान दें, उसका रंग नीला कलर का होता है। तो जो भी नीला कलर का ज्वाला है वो सभी प्रकाशहीन ज्वाला होते हैं, उनको प्रकाशहीन ज्वाला कहेंगे। अब ये होते कब हैं, यानी कि ये प्रकाशहीन ज्वाला उत्पन्न कब होते हैं? तो सबसे पहले इसका जो दहन होगा, सॉरी जो उत्पन्न होने का कारण है वो है ऑक्सीजन की आपूर्ति का अधिक होना। ईंधन को जलने के लिए ऑक्सीजन चाहिए, वो अगर अधिक मात्रा में मिल रहा है, जितना चाहिए वो मिल रहा है, तो क्या होगा कि जो ईंधन है वो पूर्ण रूप से जलेगा। जब पूर्ण रूप से दहन होगा तो क्या होगा कि उससे जो निकलने वाला फ्लेम है, ज्वाला है, उसका रंग नीला होगा और वो कैसा होगा, प्रकाशहीन होगा। तो इसको परिभाषा इस तरीके से लिख सकते हैं कि इसमें ईंधन का पूर्ण दहन होता है। ये तो क्लियर है। क्यों होता है? क्योंकि ऑक्सीजन का आपूर्ति क्या होता है, अधिक होता है, ठीक है। हाँ, जब ईंधन अधिक अच्छा से जलेगा, ज्वाला उत्पन्न करेगा, तो उसमें क्या होगा, तापमान जो है वो अधिक हो जाता है। तो तापमान इसका ज़्यादा होगा और साथ में इसका जो रंग है वो किस कलर का होता है, नीले रंग का होता है। इसके एकदम विपरीत में होता है आपका प्रकाशमान ज्वाला। इसमें क्या होगा, इसमें ऑक्सीजन कम मात्रा में मिलेगा। ऑक्सीजन कम मात्रा में मिलेगा तो ईंधन को जलना चाहिए, वो जल नहीं पाएगा। अभी हम बताएं कि मोम जो होता है वो किस कलर, किससे बना होता है, हाइड्रोजन और कार्बन से बना होता है, यानी कि हाइड्रोकार्बन होता है।
तो जब जलेगा तो हाइड्रोजन गैस जल जाता है, लेकिन जो कार्बन है वो जल नहीं पाता है क्योंकि ऑक्सीजन की आपूर्ति कम होगा। तो उसकी आपूर्ति कम होगा तो जो कार्बन के कण हैं वो जलते हैं जब तो चमकने लगते हैं, जिसके कारण उसका जो रंग है पीला कलर का होता है। तो ध्यान रखें कि जो प्रकाशमान ज्वाला होगा उसका कलर कैसा होगा, पीले रंग का होगा, पीला रंग का होगा। रीजन उत्पन्न होने का तो ऑक्सीजन का कम आपूर्ति, ऑक्सीजन का कम आपूर्ति, ईंधन जो है वो पूर्ण रूप से दहन नहीं होगा उसमें, तो पूर्ण दहन नहीं होता है। तो ये सभी कारण हैं आपके प्रकाशमान ज्वाला उत्पन्न होने के। तापमान क्या होगा, तो तापमान भी कम होगा एज कंपेयर टू प्रकाशहीन ज्वाला के, ठीक है। तो इसके हम समझ पाए हैं, ठीक है। चलिए इस चैप्टर का जो लास्ट टॉपिक है वो है एलपीजी, उसके बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं। तो एलपीजी जो है उसका फुल फॉर्म होता है आपका लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, ठीक है। इसको हिंदी में कहते हैं द्रवीभूत पेट्रोलियम गैस। अब ये जो liquid petroleum, liquefied petroleum gas है, ये बना किस चीज़ से होता है, इसमें कौन-कौन से अवयव होते हैं, यानी कि इसमें कौन-कौन से गैसें जो हैं मिला करके इसको बनाया जाता है। देखिए इसमें जो अवयव होते हैं वो है ब्यूटेन, प्रोपेन और ये एथेन। इसका फार्मूला है सी फोर एच टेन, प्रोपेन का सी थ्री एच एट और एथेन का है सी टू एच सिक्स। ये तीनों गैसों को मिक्स करके इनको बहुत ज़्यादा दबाव पे एक सिलेंडर में भर दिया जाता है और इसके ऊपर एक वॉल्व लगा होता है, जब ज़रूरत होता है हम उसे खोलते हैं तो गैस निकलने लगता है वहाँ से, ठीक है। <clears throat> अब इसमें जो मुख्य अवयव है जो ज़्यादा मात्रा में होता है वो है ब्यूटेन। और ये जो सभी गैसें हैं ये जब जलते हैं तो इसे जलने से क्या होता है, अधिक मात्रा में हमें ऊर्जा उष्मा मिलती है और साथ में ये प्रदूषण भी कम फैलाते हैं। इसकी वजह से हम लोग को एलपीजी को सबसे अच्छा क्या कहा जाता है, ईंधन माना जाता है, उत्तम ईंधन कहा जाता है एलपीजी को, ठीक है। लेकिन एक चीज़ है, ये जो ये जो तीनों गैस हैं आपके एथेन, ब्यूटेन, प्रोपेन, इसमें कोई सुगंध या गंध नहीं होता है। तो अगर ये लीकेज होने लगे तो हमें मालूम नहीं चलेगा, इसमें कोई गंध या सुगंध नहीं पाया जाता है। इसी वजह से लीकेज होने लगे, अगर सिलेंडर में रखा हुआ है, लीक हो रहा है, तो हमें मालूम भी नहीं चलेगा कि लीकेज हो रहा है। तो पता करने के लिए कि लीक हो रहा है, इसमें एक अलग से बहुत ही ख़राब गंध वाला पदार्थ डाल दिया जाता है जिसका नाम है एथिल मरकैप्टन, ठीक है। क्या नाम है उसका, एथिल मरकैप्टन नाम का एक गैस होता है, पदार्थ होता है, उसमें मिला दिया जाता है, जिसके कारण क्या होता है कि इसमें एक बहुत ही ख़राब प्रकार का गंध आ जाता है और जब लीक होता है तो हमें मालूम चल जाता है, ठीक है। तो उसका ओरिजिनल गैस नहीं है, ये सिर्फ गंध के लिए इसको मिलाया जाता है।
जो एक ख़राब प्रकार का गैस उत्पन्न करता है। ठीक है दोस्तों, तो अब जो हमारा चैप्टर है वो फर्स्ट चैप्टर Chemistry का रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण कंप्लीट हो गया है। अगर आपको इसमें कोई टॉपिक पे प्रॉब्लम हो रहा हो या कोई ऐसा टॉपिक जो छूट गया हो आपको लग रहा हो तो आप कमेंट कर दें, उस पर हम वीडियो बनाएंगे। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रहा हो तो भी उस क्वेश्चन को पूछ लें, हम आपको ज़रूर बताएंगे। चलिए, अगर इसका नोट्स डाउनलोड करना हो तो हमारे website W W dot dare class dot com पर से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें ताकि आपको सभी नए वीडियो मिलता रहे। धन्यवाद।